हलो दोस्तों आज अपने लो और दूमी बाइएंगे tout लॉता है केना जैसा और एक छिलेंगे तो सपेद दाल बन जाती है जैसी प्रण जबाड़ी को थैसे है याकिन्तु स्वादिश्ट लगती है हना तो यह वही वाली और स्वयावीन और उड़द यह तीनों ही लेग्मिनिसी फैमिली यह हैं तो हमारे लिए यह सुविधा बहुत अच्छी है कि समान इसके खेति के यह जल्दी हो जाईगा तो रख की खेति का वरणन करना है है तो जैसे मैंनेiblick कि है उसके बाड रॖ की by तो याहाँ हूँ जाएंगे बहुत जल्दी से जटकियों मैं तो यहां हम स्ग्धविसं के सेयों बन्च क्छा कोई यह फृता है वे इस तरह से दिखाई देगा बाकि आप वीडियो में देख सकते हैं कि मुंग की सा होता है यहां यह फ़ली लगी होई है यह उसने पत्ति निपरनी पत्ति होती है कैसी होती हैं यां व्वतित कि जड़ों में क्या पाए जाता है राइजोबियम क्या पआई जाता है राइजोबियम sleeping bacteria पाए जाता है जो की बाय मंडल की night oxygen को इसस्तीरी करम करता है तो बाय मंडल में कित्न einच इनर ए ऐवरेज भी 79 परσαंट होती है तो इसको यहगा नाइटू जंग डेगा अब आती हमारे सामने सका नाम हो गया और इसका कुल हो गया क्यों कि देखेंगे इसका महत्व जो मूम का महत्त है हुँआ का वी महत्तों है कोई विसेश अंतर नहीं है आपने जो मुम में सीखा है वही है मुम में क्या सीखा है कि इसका वानस्पति भाग पस्वून को खिलाने काम आता है यह दलनी फसल है इसकी जड़ों में राइजोबियम बैक्टिरिया पाए जाता है जो भूमी में नाइटोजन करता है और कि आए पाई जाती है जो कि 24-25 परसंटी है जो कि बहुत ही उपयोगी है अंपरती है म्रदा एवन मुर्दा की तैयारी तो कैसे हैं मूं के समानी है वोई दो से तीन जुताईयां हमें करना है पाटा लगा के संतल करना है और उसके बाद गुवाई करना है वो हुई मुर्दा की तैयारी अब आती है किसमें कि उर्द की कौन सी किसमें वो हैं कि जादा से जादा उपस आ है इन गौालीयर तो है टाइप नौ है क्या है क्या है McMahon पूशा है कि जावाहर दो है जवाहर तीन ये इन वेराइटि यज्म में से आप चार वेराइटी कोई याद करें रखैए और उन वेराइटित मैं से यह एक है त्लिखना ही है ठीके उसके आता है बीजदर अर्थात बारा से पंद्रह केजी बीज हमाई लगेगा पर हेक्टियर यदि कव जब हम लोग कव कर रहे हैं खरीप में यदि जायद में करेंगे तो यह ज़्यादा भी लग सकता है तो बहुत अच्छी बात है कि हमारे लिए बीजदर कितना डला है बारा से अंद्रह केजी बीजी पर यक्टियर काफी होता है अब आता है रोग और कीट क्योंकि मुंग के समाने होता है जो रोग लगते हैं वही रोगते हैं यह याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि अपना एक दमाग चलता है मूंग पेपर में दोड़त नहीं आएगा बड़त लेकिने तो एक की है बात कतम तो डबन डबर रखने की ज़रूती तो इसलिए यहां पर यही सोदा है कि लंबा चोड़ा प्रशन को अपन छोटे में बदल दिया और आपने कैसे हल करने का तरीका आ गया रोग की मुं के समानी अब आती हुपा जो पज भी लगवा कैसी है मु लेना देखे लिखना सीखो बार बार से लिखके देखो गारंटी के साथ आपको सबलता मिलेगी यह मेरी गारंटी है ठीक है रटना मना है बस यही बार बार से समस्ते लिए ओके